हेलो एवरीवन, तो आज फिर आ गई हूँ मैं आपके लिए एक और नई रेसिपी लेकर। तो हम बनाएंगे आज पालक पनीर। तो यहाँ पे मैंने खूब सारी पालक ली है, इसको वॉश कर लिया है। अब लेंगे कढ़ाई, कढ़ाई में डालेंगे पानी और पानी में ये देखिए इतनी सारी ये मेरे पास पालक है और इसको हम अब उबालेंगे। तो उबालने के लिए अब हम इस पर रख देंगे ढक्कन और ये देखिए अब हमारी पालक जो है वो गल चुकी है। ये देखिए मैं इसका ढक्कन उतार देती हूँ। ये देखिए ये वही पालक है जो हमने पूरी कढ़ाई भर के यहाँ पर हो चुका है। ये बस हमें ऐसे ही करना है क्योंकि हमें इसको मिक्सर में भी पीसना है। तो अब हम इसको निकाल देते हैं। तो ये देखिए मैं इसको एक चिमटी की सहायता से इस तरीके से इसको निकाल देती हूँ थाली में कि ये ठंडी हो जाए। इसे आप निकाल के पंखे के नीचे रख देना तो ये जल्दी से ठंडा हो जाएगा, नहीं तो आप ऐसे भी रख सकते हैं, आपके पास टाइम है। तो यहाँ पे देखिए मैंने थाली में निकाल दी है और अब हम इसको रख देते हैं ठंडा होने के लिए। इधर देखिए मैंने लहसुन लिया है, प्याज लिया है और हरी मिर्च ली है। इसको हम अब ग्राइंड कर कर इसका अच्छा सा पेस्ट बना लेते हैं। तो यहाँ पे देखिए ये हमारा स्मूथ पेस्ट बनकर तैयार हो चुका है और अब हम इसको एक कटोरी में निकाल लेते हैं। तो यहाँ पे देखिए अब हमको जितना भी मिक्सर में लगा हुआ है इसको सबको निकाल देना है। यहाँ टमाटर है, इसको मैंने फाइनली चॉप कर दिया है। इसको भी हम ग्राइंडर में डालकर इसको भी पीस लेते हैं मिक्सर जार में। तो यहाँ पे हम लेंगे अब कढ़ाई, अब करेंगे कढ़ाई इतना हमारी गर्म होती है तो ये है मेरे पास पनीर। पनीर को हम चलते हैं फाइनली चॉप कर देते हैं। तो ये देखिए इस तरीके से यहाँ पे मैंने आधा किलो पनीर का यूज किया है। आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। तो इस तरीके से देखिए मैं थाली पे ही काट रही हूँ। तो यहाँ पे ये देखिए कढ़ाई, अभी हमारा पानी इसका देखिए हो चुका है ख़त्म। अब हम डालेंगे कुकिंग ऑयल। तेल को गर्म होने देते हैं। तेल देखिए गर्म हो चुका है। अब हम इसमें डाल देंगे जीरा। देखिए तड़का आना स्टार्ट हो चुका है। देखिए इसमें तेल अच्छे से हमारा गर्म हो चुका है। जीरा हमारा जैसे ही लाल हो चुके हो जाएगा तो अब हम इसमें जो प्याज, लहसुन और हरी मिर्च का पेस्ट बनाया है वो इसमें डाल देंगे और इसको इस तरीके से चलाते हुए भूनेंगे।
हमें इसे चलाते रहना है क्योंकि लहसुन जो होता है वो कढ़ाई में जल्दी चिपक जाता है। तो आप इसे लगातार चलाते रहेंगे तो इसकी कढ़ाई की तली में ये नहीं चिपकेगा। आपके पास जो भी बर्तन है उसमें वो नहीं चिपकेगा। अगर आप नॉन स्टिक बर्तन में बना रहे हैं तो अच्छी बात है क्योंकि उसमें जल्दी नहीं चिपकता है लहसुन हो। तो यहाँ पर मेरे पास ये स्टील की कढ़ाई है तो यहाँ पे देखिए चिपकने का चांस ज़्यादा रहता है। तो यहाँ पे देखिए नीचे चिपक भी चुका है और अब हम डाल देंगे इसमें टमाटर का पेस्ट। इसको भी डालकर भून लेते हैं। अब हम इसी के साथ इसमें ऐड करेंगे मसाले। तो यहाँ पे फ्रेंड ये देखिए हमारा जो है टमाटर को भी हमने अच्छे से भून लिया है, आप देख सकते हैं। तो फ्रेंड अब चलते हैं, हम अब मसाले डालना स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे मैंने ली है कस्तूरी लाल मिर्च, उसको डाल देते हैं। हाफ स्पून मैंने लिया है हल्दी पाउडर, गरम मसाला लिया है, धनिया पाउडर और स्वाद के अनुसार नमक, सबको डालकर अब हम इसको भी भून लेते हैं। इसे आप लगातार चलाते रहें, नहीं तो ये तली में चिपक जाएगा क्योंकि हमने इसमें पानी अभी यूज नहीं किया है। तो आप इसको मीडियम आंच पे ही पकाएं, तेज़ आंच रहेगी तो आपका जो मसाला है वो जल जाएगा। तो फ्रेंड हमें इसी तरीके से इसको चलाना है। और अब ये हमारा वही हमने पेस्ट बनाया हुआ था पालक का जो हमने उबाली थी, अब हम इसको भी इसमें डाल देते हैं। ये देखिए हमारी पालक कितनी ग्रीन ग्रीन लग रही है ना, कितनी अच्छी है। तो बस अब हमें इसे को डालकर इसको भी अच्छे से मिक्स कर लेना है। ये देखिए इस तरीके से आप देख सकते हैं कितनी इसका कलर कितना ही अच्छा आ रहा है ना। तो ये देखिए अब हमने मिक्स कर लिया है इसको, ये आप देख सकते हैं। अब हमें इसको भी भूनना है कि ये थोड़ा इसमें मसाले जो हैं वो मिक्स हो जाए, जो ये ग्रीन कलर है वो थोड़ा येलो कलर में हो जाए। और जो मिक्सर जार में जो बचा हुआ था पालक, उसमें मैंने पानी डालकर उसको भी इसमें ऐड कर दिया है। तो बस फ्रेंड इसी स्टेज पे हम अपने कटे हुए जो हमने पनीर रखे हुए हैं उसको भी डाल देते हैं और ये इसको मिक्स करके इस तरीके से अब इसको हमने ढक देना है। बस अब हमारा काम जो है वो हो चुका है ख़त्म। बस यहाँ पे देखिए हमारी जो पनीर, पालक पनीर वो बनकर हो चुकी है रेडी। ये देखिए इस तरीके से। तो फ्रेंड आप इस पे अलग से तड़का लगाना चाहते हैं तो लाल मिर्च और खड़े कुछ मसाले लेकर उसका तड़का लगाइए, बहुत ही टेस्टी लगती है। बस हमें यहीं पर इसको अब उतार देना है। हमारी जो सब्ज़ी वो बनकर हो चुकी है रेडी। तो फ्रेंड हमारी सब्ज़ी बनकर हो चुकी है रेडी। तो इसे आप चावल, चपाती या अन्य किसी के साथ खा सकते हैं। और वीडियो फ्रेंड आपको ज़रा सा भी हेल्पफुल लगे तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन को प्रेस कर देना। इससे ये होगा जब भी मैं वीडियो अपलोड करूँगी उसकी नोटिफिकेशन आप लोगों के पास पहुँच जाए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो।